है है अब्रिवन दिस इस सतीश तिवारी यह बीसेर फेकिल्टी आई होब कि आप सब ठीक होंगे एक्जाम के अच्छे से प्रिपरेशन चल रही होगी आपकी पढ़ाई अच्छे चल रही होगी तो लेट्स मूब फोवर्ड तो आपके हमने लाज्ट टाइम निरेशन को शुरू किया था और कुछ उसमें हमने पढ़ लिया था तो उसी पढ़ने पढ़ाने की बादचित को हम थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं तो आईए नेक्स्ट टापिक से अपने मिलते हैं and that is interrogative, interrogative का close ended, okay, interrogative का close ended Interregative मैं आपको याद होगा मैंने basic जब आपको पढ़ाया था, basic information जब आपको दी थी तो उसमें मैंने बताया था interrogative के भी दो type होते हैं close ended and open ended तो close ended क्या बताया था मैंने close ended वो होते हैं जिसका answer सिर्फ yes या no में हो open ended question वो होते हैं जिसका answer हम explain करते हैं explanation में जिसका answer होता है तो सबसे पहले हम करेंगे close ended right close ended तो मैं अगर close ended के बाद करूँ आप से तो close ended में direct मतलब कैसे sentences आते हैं helping verb पहले आयाती है structure actually कैसा होता है helping verb पहले आयाती है then subject main verb and object plus question mark okay मैं आपको एक example करके बता देता हूँ कैसा sentence आता है जैसे मैंने लिखा राहूल said to her comma inverted comma do you have an extra pen okay तो यह हुआ आपका interrogative का close ended okay तो usually इसकी helping verb और helping verb रैट इसकी helping verb में क्या क्या changes आते है helping verb तो नहीं reporting verb में क्या changes आते हैं reporting verb देखते हैं क्या changes आते है रिपोर्टिंग यादे मैंने बताय था reporting verb रैइट to reporting verb में क्या changes आते हैं suppose यहाँपे say लिखा हुआ है तो इसको हम change करते हैं ask में अगर say लिखा हुआ है तो ask says लिखा हुआ है तो ask और अगर said लिखा हुआ है तो aged एड लगा देंगे अगर first form है तो ask आएगा first form के साथ SEIS लगा हुआ है, तो first form के साथ SEIS लग जाएगा, और यहाँ पर sad होगा, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आज के साथ ED लग जाएगा, ओके, और यहाँ पर अगर listener है, तब तो कोई problem नहीं है, listener हो भी सकता है या नहीं भी हो सकता, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, यहाँ प sad to किवाल listener है, अगर यहाँ listener नहीं होता, किवल होता, राहूल said, इंवर्टेट कॉमा, do you have an extra pen, तो भी कोई problem नहीं थी, ओके, चले, तो यह तो simple हो गया, ask की जगह आप और क्या लिख सकते हो, ask की जगह आप लिख सकते हो, inquire, inquire, inquires, inquired, ओके, या फिर इसी की जगह आप लिख सकते हो, demand, demands, demanded, ओके, अब इसमें देखो, अगर listener हो, अगर listener ना हो, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, अगर listener ना हो, तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर listener है, लेकिन अगर listener है, तो listener से just पहले हम use करते हैं, off का, फिर से बता देता हूँ, inquire, inquires, inquired, या demand, demands, demanded में, listener नहीं है, तब तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर listener है, तो listener से just पहले आपको off लगाना पड़ेगा, ओके, चलेए, अब इसी की जगह आप use कर सकते हैं, want, wants, या wanted, ओके, want में लग जाएगा, तो wants हो जाएगा, want में ed लग जाएगा, तो wanted हो जाएगा, और इसके साथ हमेशा to know आता है, want to know, या wants to know, या want to, wanted to know, ओके, यहाँ पर क्या होगा, listener नहीं है, तब तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर listener है, लेकिन अगर listener है, तो listener से just पहले लगता है from, listener से just पहले क्या लगेगा, from लगेगा, यह from है, okay, from, अब इसी की जगह आप use कर सकते हैं, question, questions, questioned, okay, या इसी की जगह आप, लिख सकते हैं, interrogate, interrogates, interrogated, यहाँ पर listener हो, तो भी कोई problem नहीं है, नहीं है, तो भी कोई problem नहीं है, change नहीं होगा, जैसे यहाँ पर listener नहीं था, तब तो कोई problem नहीं थी, लेकिन अगर listener था, तो listener suggest पहले क्या use करेते हैं, from का, okay, लेकिन यहाँ पर question, interrogate, इसमें listener हो या ना हो, कोई फर्क, नहीं पड़ता, हो तो भी ठीक, नहीं होगा, तो भी ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, जैसे एक example करके बताता हूँ, राहूल set to her, इसी को कर लेते हैं, राहूल set to her, तो यहाँ पर देखो, do you have an extra pen, जैसे ही हमने आगे पड़ा, हमें पता चल गया, कि यह close ended है, तो इस set to को हम, यहाँ पर, राहूल, set to को हम क्या लिख सकते हैं, inquire चलो लिख देते हैं, set to हैं न, second form है, तो inquire को भी second form में change करो, inquired, और मैंने क्या बताया था, कि listener नहीं होगा, तो कोई problem नहीं है, listener नहीं होगा, तो कोई problem नहीं है, but, listener है, तो listener suggest पहले क्या लगेगा, off लगेगा, तो यहाँ listener है, तो listener suggest पहले क्या लगेगा, off लगेगा, of her, केवल मुझे इतना समझाना था आपको, बाकी अभी ये बाद में हम करेंगे, केवल हमें इतना समझना था, देखो, लिसनर से पहले set to है, तो inquire लगाया, और listener है, तो listener suggest पहले off लग गया, ओके, चले, आगे बढ़ते हैं, अब हमने ये देख लिया, reporting बब में क्या-क्या changes होंगे, अब हम देखते हैं, कि conjunction अगर होगा, मतलब अगर ये comma inverted comma है, तो इसको हटा के remove करेंगे, और क्या लगाएंगे, conjunction, और sentence को assertive में change कर देंगे, ओके, assertive, अब देखिए, ये comma inverted comma remove होगा, तो conjunction, आप conjunction क्या लगा सकते हैं, if भी लगा सकते हैं, या if की जगा, weather भी लगा सकते हैं, कोई फरक नहीं पड़ता, दोनों में से कुछ भी लगा लें, कोई condition अपलाएं नहीं है, कि यहाँ पर आपको if लगाना है, यहाँ पर आपको वैदा लगाने है आप इफ का भी यूज कर सकते हैं और वैदर का भी यूज कर सकते हैं not an issue फिर sentence को इफ या वैदा लगाने के बाद sentence को किसमें चेंज कर देंगे यहाँ पर subject आ जाएगा helping verb आ जाएगी main verb आ जाएगी and then object आ जाएगा और जो question mark होगा उसको change किसमें कर देंगे fully stop में change कर देंगे जो question mark होगा उसे fully stop में change कर देंगे और usual changes होंगे usual changes क्या guys याद है मैंने आपको बताया था कि अगर present tense में होता है present indefinite है तो past indefinite में change होगा present continuous है तो past continuous में change हो जाएगा तो यह सारी usual changes है ओके तो वो तो होंगे ही usual changes will be there चलो मैं आप पूरा एक आपको sentence करके दिखा देता हूँ current set to her, do you have an extra pen तो इसका indirect में change कर देते हैं इसको okay current set to को हम किस में change कर देंगे inquired में change कर देते हैं चलो अगर यह say होता तो inquired लिखते लेकिन यह said है तो inquired लिखेंगे क्योंकि यह second form है तो जो हम helping verb को मतलब reporting verb change करेंगे वो भी हम उसी form में change करेंगे जो direct में reporting verb होती है okay जिस form में direct में reporting verb होती है उसी form में indirect में भी change करते हैं अगर यह second form है तो जो indirect का reporting verb होगी उसको भी हम second form में ही change करेंगे और आगे अगर मैं बात करूं तो मैंने क्या बताया था कि inquired में अगर listener ना हो तो कोई problem नहीं है लेकिन listener है तो listener से just पहले क्या लग जाएगा off लग जाएगा तो यहां पर listener है देखो her तो यहां listener से पहले off आजाएगा comma inverted comma को remove करेंगे और comma inverted comma remove करके क्या लिखेंगे conjunction, conjunction हम दो लगा सकते हैं if या फिर weather तो मैं if लगा रहा हूँ आप चाहें तो weather भी लगा सकते हैं if फिर sentence को assertive में change कर देंगे okay assertive में change कर देंगे तो यहां पर देखो you कौन से person का pronoun है second person का pronoun और second person का pronoun हमेशा listener क्या according change होता है listener क्या है her listener her है तो यहां पर you को किस में change कर देंगे she में तो she आ जाएगा she क्यों आया पहले क्योंकि हम sentence को assertive में change कर रहे है assertive में मतलब सबसे पहले subject आएगा फिर helping verb आएगी तो यह है present में तो इसको past में change कर दो okay तो she she had an extra pen she had an extra pen यह हमारा sentence हो चुका है ओके तो चलो आगे बढ़ते हैं अभी अब आते हैं open-ended तो अगर मैं बात करूं open-ended की तो यहां पर क्या होता है question word आता है okay question word आता है helping verb आती है and then subject आता है main verb आती है plus object plus question mark यही आपको देखने को मिलता है ओके चले अब इसका मैं एक example देता हूँ आपको कैसा होता है अंजले say to me comma inverted comma what are you doing what are you doing here okay अब इसमें क्या होगा इसमें जो conjunction मतला comma inverted comma है वहाँ पे comma inverted comma को हटाएंगे और comma inverted comma की जागा क्या use करेंगे conjunction का use करेंगे प्लस sentence को किसमें चेंज कर देंगे एजर्टियू में ओके एजर्टियू में चेंज कर देंगे अब conjunction यहाँ पे क्या लगेगा यहाँ पे हम जैसे ही open ended question करेंगे open ended question में जहाँ पे question word पहले आता है वहाँ पे conjunction if your weather का use नहीं करते ना ही that का use करते हैं वहाँ पे conjunction किस का use करते हैं कंजड़ अंधर का ही हम बनाते हैं प्लस, एजर्ट्यू में चेंज कर देते हैं, एजर्ट्यू में फिर से subject होगा, helping verb, plus main verb, plus object, plus question mark, ओके, चलिए मैं इस sentence को कर देता हूँ, इसको आप समझ जाएंगे, अंजली, said to me, comma inverted comma, what are you doing here, what are you doing here, ओके, तो इसको मैं change करता हूँ, indirect में, अंजली, अंजली, set to को मैं change कर दूँगा, ask में, आप चाहें तो inquired में भी change कर सकते हैं, कोई problem नहीं है, set to को मैं change कर देता हूँ, ask में, और यहाँ पर ask कि जश्ट बाद listener आ जाएगा, याद है मैंने आपको बतायता, फिर से देखो, मैं बता देता हूँ, यहाँ पर ask है, ask के बाद listener हो, तो भी कोई problem नहीं है, listener नहीं हो, तो भी कोई problem नहीं है, ओके तो यहाँ listener है, तो आज के बाद हमने listener लगा दिया, अब यह देखिए, यह है, comma inverted comma, comma inverted comma को remove करेंगे, तो यहाँ पर conjunction, question word का ही use करेंगे, तो question word यहाँ पर what है, तो यहाँ पर conjunction क्या बन जाएगा, what ही बन जाएगा, ओके, अब आने वाला जो sentence है, उसे हम assertive में change कर देंगे, यह देखिए, you को कौनसे person का pronoun है, second person का pronoun है, तो second person का pronoun, listener के according change हो जाएगा, listener यहाँ पर me है, तो यहाँ पर I आजाएगा, भई मी का subjective case तो I होता है न, तो यहाँ पर subjective case, मी का I होता है, तो यहाँ आई आजाएगा, ओके, I, और यह sentence था present में, तो इसको past में change कर दो, I, I के just बाद, क्या helping verb was के use करेंगे, क्यों was के use करेंगे, क्योंकि हम इसको present से past में change करने हैं, तो यह present continuous में था, तो यह past continuous में हो जाएगा, past continuous का rule होता है, subject plus was ever plus first form of verb के साथ ing plus object, तो यहाँ I के साथ was लग जाता है, बताया था आ I was doing there, here किस में change होता है, there में change होता है, ओके, यह हमारा complete हो गया, sentence open ended का, तो यह हमने interrogative complete कर लिया, चले हम बढ़ते हैं आगे की तरफ, और आगे बढ़ेंगे तो कुछ करेंगे example, ताकि आपको अच्छे से चीजें clear हो जाएं राखी सेड, comma inverted comma, राहुल, comma है यहाँ पर, why are, why are you crying, okay next, seema said, comma inverted comma, I have waited for long fully stop, what is my fault, what is my fault, third do you have do you have these documents question mark, said the manager said the manager manager नहीं, management कर दो to me yes okay, यहाँ पर मैंने yes लिख दिया, चलो पहले इसको कर लेते हम राखी सेड, राहुल, वाई आर यू क्राइं, इसको मैं अगर करूँ, हुजाएगा राखी राखी तो राखी सैड, राहूल, वाई आर्यू क्राइंग, इसका हम बनाते हैं, इंडिरेक्ट, राखी सैड, तो राखी सैड को मैं किसमें कनवर्ट कर देता हूँ, राखी, आस्ट, अब देखो, यहाँ पर बच्चे कन्फ्यूज हो जाएंगे कि सैड के बाद तो लिस्नर ही नहीं, क्योंकि उसके जैस्ट बात क्या आ गया है, कॉम, कंजंग्शन आ गया है, मतलब यह आ गया है, कॉम, इन्वर्टिट कॉमा, तो हम कंजंग्शन के यूज कर राहुल, वाई रू क्राइंग, तो भई राखी, राहुल से ही तो कह रही है, तो यहाँ पर लिस्नर कोन हुआ, राहुल हुआ, अब यह राहुल लास्ट में भी लगा होगा न, तो भी कोई शु नहीं है, आपको सेंस लगाना है कि सर, यही हमारा लिस्नर होगा, ओके, तो जो question word होगा, उसी को हम conjunction बना देते हैं, तो यहाँ पर question word क्या है, why, तो यह as it is, क्या बन जाएगा, conjunction बन जाएगा, why, अब देखो, यह कौन से person का pronoun है, second, second person के एक according, listener राहुल है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, he आ जाएगा, okay, he was crying, okay, राखी आस्ट राहुल, why he was crying, और यहाँ पर जो question mark था, उसको, fully stop में change कर दो, राम, अगला है, सीमा सेट, कॉमा, inverted, कॉमा, I have waited for long, what is my fault, यहाँ पर क्या हो जाएगा, सीमा, सैट को किसमें change करेंगे, आस्क में change करेंगे, किसमें change करेंगे, बताईए आप लो, बोलो बोलो बोलो, नहीं, इसको ask में change नहीं करेंगे, मैंने क्या बताये ता आपको याद है, narration की first class में, कि sad केवल, अगर केवल sad है, तो उसको change नहीं करते है, as it is लिखने है, तो sad के बाद कोई भी listener नहीं है यहाँ पर, या sad to नहीं लिखा हुआ है, तो जब sad to ना लिखा हो, और sad के बाद listener ना हो, तो sad को as it is रहने देंगे, तो यहाँ पर sad ही आ जाएगा, सीमा sad, comma inverted, comma हटाएंगे, और यहाँ पर that का use करेंगे, I have waited for long, अब यह देखिए, यह present perfect में है, तो इसको past perfect में change कर दो, I कोन से person का pronoun है, first person का pronoun है, first person का pronoun हमेशा speaker के according change होता है, तो speaker के according सीमा के लिए हम क्या लिखेंगे, she, have को had में change कर देंगे, क्योंकि हम past में change कर देंगे, she had waited for long, यहाँ पर fully stop लगाओ, what is my fault, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, यह हटेगा, यह हटेगा, fully stop, यहाँ पर end लगेगा, and के just बाद यह देखो, अब आगे question पूछने वाली बात हो रही है, what is my fault, तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, and asked, भाई, what is my fault, आप किसी से पूछी तो रहे हैं न, कि मेरी गलती क्या है, तो यहाँ पर जब पूछ रहे हैं, तो what की जगा क्या लगाएंगे हम, ask लगाएंगे, मतलब what है, तो ask लगाएंगे, है न, and asked, और याद है, मैंने open ended में बताया था, कि जो question word होता है, वही conjunction बन जाता है, तो what as it is आजाएगा, और यहाँ पर, सीमा कह रही है, तो यहाँ पर हर आजाएगा सीमा के लिए, what her fault was, what her fault was, next question है, do you have these documents, यह काट दो, do you have these documents, set the management to me, ओके तो इसको change करते हैं, चलो इसको फिर से मैं लिक लेता हूँ, आपके लिए, इसको अटाओ, do you have these documents, documents, set the, management, to me, ओके, चलो इसको इसको इंडिरेक्ट में चेंज करो, यह डिरेक्ट में है, तो इंडिरेक्ट में कैसे चेंज करोगे, क्या जाएगा, देखो, set the management to me, तो यहाँ क्या जाएगा, the management, asked, okay, asked me, अच्छा, यहाँ पर, yes भी लिख लो, asked me, जो conjunction है, वो हटेगा, और उसकी जगा, हम क्या लिख देंगे, if या फिर, weather, तो मैंने if लिख दिया, asked me, if, I, यहाँ पर देखो, second person का pronoun है, तो you के according, me, by you second person का pronoun है, तो you, me के according, change हो जाएगा, तो यहाँ आई आजाएगा, those documents, these को किसमें चेंज करते हैं, दोज में, documents, अब देखो, यहाँ पर yes लिखा हुआ है, तो यहाँ पर yes को, अगर yes लिखा हो, तो replied positive, और अगर no लिखा हो, तो replied negative करते हैं, ओके, तो यहाँ पर yes लिखा हुआ है, तो यहाँ पर लगाएंगे, fully stop और यहाँ लिखेंगे, I replied positively, ओके, I replied positively, तो यह हमारा हो गया, थर्ड एक्जाम्पल, अगर पास्ट में कुछ कंडिशन्स हैं, वो कंडिशन्स क्या हैं मैं बताता हूँ आपको, you have to remember one thing, कि अगर पास्ट में कुछ चीज़ें होंगी, तो वो चेंज नहीं होंगी, वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं गाईज, देखते हैं उसको, पास्ट में अगर होंगी तो भी चेंज नहीं होंगी, तो मैं आपके सामने कुछ लिख रहा हूँ, लिख रहा हूँ, when the report reported speech contains the universal truth when the reported speech contains the universal truth कैसे देखते हैं करन said the earth attracts everything inverted, close actually इसको बहुत सारे teachers कहते हैं कि यह change नहीं होगा और बच्चे इसका reason पूछते है तो बच्चों को बोला जाता है कि बैटा यह exception है बस इसको आप याद कर लो देखिए पढ़ने की दो ही method होते हैं या तो आप उसको समझ लो या फिर उसको आप रट्टा मार लो okay आपको कहा जाता है मान लो बेटा मानना नहीं है आपको जानना है मान तो हम लेते हैं लेकिन उसके पीछे हम logic नहीं ढूणते कि ऐसा क्यों हुआ चले मैं logic की बात करता हूँ कि actually ऐसा होता क्यों है कि universal truth कभी भी इसमें कोई भी changes नहीं होते अगर universal truth का direct अगर आपके सामने आ गया तो आपके सामने current set, inverted, the earth attracts everything अब यह change क्यों नहीं होगा इसमें कोई भी changes क्यों नहीं होते एक बात बताईए the earth attracts everything यह हमने सुना है कि धर्ती अपनी तरफ चीजों को attract करती है यह आपने भी सुना है आप से पहली वाली PD ने भी सुना है उससे पहले वाली भी PD ने सुना है हर एक PD में यह चीज apply होती थी कि attract करती है अपनी तरफ धरती अपनी चीज, मतलब चीजों को अब पहली वाली PD ने भी सुना है आने वाली PD यह भी इस चीज को सुनेंगी उनके time में भी यह चीज apply होगी कि जो अर्थ होती है वो चीजों को attract करती है क्या यह change हो सकता है क्या कभी ऐसा हो सकता है कि अर्थ अपनी और चीजों को attract ना करे क्या किसी भी जमाने में यह ऐसा possible हो सकता है क्या नहीं हो सकता तो जब यह possible नहीं हो सकता कि attract ना करे तो आप इसको change भी नहीं कर सकते इसलिए कहा जाता है कि universal truth होगा तो वो कभी भी change नहीं होगा उसमें उस sentence में कोई भी change नहीं करते सिर्फ और सिर्फ conjunction यहाँ पे that का use करते हैं that का use करते हैं और that लगा के बाकी as it is sentence को लिख देते हैं देखें करन सेड एस रहेगा इसमें कोई change नहीं होगा याद है मैंने बताया था कि अगर केवल सेड है और listener नहीं है तो उसमें कोई भी change नहीं होता तो said as it is रहेगा comma inverted comma हटाएंगे और यहाँ पे that लगा देंगे बाकी as it is पूरा का पूरा sentence हम यहाँ पे लिख देंगे the earth attracts everything that's it क्या इसमें हमने कोई change किया नहीं किया केवल comma inverted comma हमने remove किया उसकी जगह conjunction that के use किया अब और क्या changes होते हैं और क्या-क्या चीज़े इसमें आती है proverb हो या फिर quotations हो ओके या फिर sayings हो कहा होते हैं और कभी-कभी historical events आ जाते हैं historical events अब देखिए आपके सामने proverb क्या आ गए मालो एक sentence लिखता हूँ आपके मन की बात लिखता हूँ अपके true love never changes true love never changes अब true love never changes यह वाली बात हमने भी सुनी है, हमारे पापा ने भी सुनी है, हमारे दादा जी ने भी सुनी है और उनसे पहले भी आने वाली पीडियां उन्होंने भी सुनी थी, अब जो आने वाली पीडियोगी आगे, ठीक है, वो भी यही चीज सुनेंगे, true love कभी भी change नहीं होता, तो जब यह change नहीं होता, तो हम sentence में भी कोई change नहीं करेंगे, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होग तो यहाँ पर इसको क्या करेंगे, as it is हम कर देंगे, the teacher, explained, comma inverted comma को हटाएंगे, that लगा देंगे, बागी सब कुछ वही रहेगा, कुछ भी change नहीं होगा, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, true love, never, changes, all right, okay, अब बात आती है, historical events की, तो historical events का भी एक example दे देता हूँ, आपको, easily आप समझ जाएंगे, Mansi said to me Mansi said to me, comma inverted comma, Gandhi launched the satyagraha in 1917 Mansi said to me, comma inverted comma, Gandhi launched satyagraha in 1917, अब एक बात बताएंगे, क्या ये बात कभी, किसी भी जमाने में, या किसी भी time, ये बात change हो सकती है क्या, ये तो बात true है, इसको हम change नहीं कर सकते, चाहते हुए भी इसमें हम कोई भी change नहीं ला सकते, ये बात बिलकुल true है, कि गांधी जी ने 1917 में satyagraha launch किया था, अब ये बात आपको भी पता है, आपके पिता जी को भी पता होगी, और आपके दादा जी को भी पता होगी, कि गणे ने 1917 में satyagraha launch किया था, और आने वाली PDI भी 1917 ही, मतलब जो satyagraha launch करने की बात होगी, उग 1917 में ही गांधी जी ने किया था, ऐसा नहीं है कि हमने तो 1917 पड़ा%, satyagraha launch हुआ था, आने वाली PDI या 1918 पढ़ेंगी, ऐसा नहीं है, 1917 में Satyagraha launch हुआ था, वो हर PD 1917 ही पढ़ेगी, कभी भी वो 1918 या 1920 ही पढ़ेगी, जिसमें सत्याग्रह लाउंच हुआ था, उसी में ही वो PD पढ़ेगी हमेशा, किसी भी situation में 1917 से 1918 नहीं हो सकता, तो जब इसमें कोई चेंज नहीं हो सकता, तो हम भी अपनी तरफ से कोई भी चेंज इसमें नहीं कर सक और को चीजों को समझना हैं, ऑपको कब teacher कहते हैं कि बेटा, यह exception है इसको रटलो, जब आपको समझाने में असफल होते हैं, या फिर आप समझने में असफल होते हैं, तो हम कहते हैं, यह exception है, इसको समझ लो और language में याद रखना guys, language में कोई भी चीज exception नहीं होती, हर एक चीज को हम समझ सकते हैं, logically, okay, तो बस इसमें कुछ नहीं करना है, comma, inverted, comma की जगा, that का use करना है, और set to को हम merge कर देंगे, told में, चलो मैं इसको पूरा बना देता हूं आपके सामने, मांसी, set to को हम change कर देंगे, told में, told मी, comma, inverted, comma को हटाएंगे, और यहाँ पे क्या लगाएंगे, that का use करेंगे, और फिर यहाँ पे, गांधी, as it is लिख लिएंगे, कोई भी change नहीं करेंगे, याद रखना, गांधी, launched, the, satyagraha, in, 1917, यह हमारे सामने, यह वाला लॉजिक complete हुआ, जब भी universal truth आए, कोई भी change उसके sentences में नहीं करते हैं, indirect बनाते time, ओके, जब भी हम बात करेंगे, प्रोवव की, उसमें भी कोई change नहीं करेंगे, कि जब भी cutation आपके सामने आएगा, APJ अब्दुलकलाम साहब का कोई cutation आपके सामने आएगा, तो उसको भी indirect बनाते time change नहीं करते हैं, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, चले, दूसरी condition हमारे सामने आती है, रिस में आती है, वहन, रिपोर्टर इसपिछ, contains conditional sentence conditional sentence conditional sentence जैसे conditional sentence में जैसे आपके सामने आएगा if या फिर आपके सामने आजाएगा in case या फिर आपके सामने आजाएगा provided या provided आपके सामने supposed देखने को मिलेगा supposed okay कभी कभी आपको देखने को मिल सकता है ये when while before after as soon as as soon as okay तो इस condition में क्या करेंगे हम जरा देखिए आपको याद रखना है अगर present में है sentence तो उसे past में change कर देंगे लेकिन अगर past में है reported speech की बात कर रहा हूँ अगर past में है तो उसमें कोई भी changes नहीं करते हैं no change no change okay आपको example देता हूँ आप better समझ जाएंगे आपके सामने हीना सेट to me comma inverted comma if it rains I will cancel I will cancel that trip okay तो इसको कैसे करेंगे देखे जरा इसका indirect कैसे बनाएंगे हीना told me comma inverted comma को हटाएंगे और यहां पर that का use करेंगे हम that if it rains if it rains लेकिन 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 यहां पर यह condition है मैंने क्या कहा था present में होगा तो उसे past में change करेंगे तो यह present में है तो इसको चेंज करते हैं ठीक है if it रेंड अज़े if it rains शी भाई आई कों से person का प्रोनाउन है आई है first person का प्रोनाउन आई first person का प्रोनाउन किसके according change हो जाएगा हीना के according क्योंकि speaker हीना है तो speaker हीना के according शी आएगा यहाँ पर ओके और विल को किस में change कर देंगे वोड में change कर देंगे शी वोड कैंसल दा ट्रिप ओके यह हमारा हुआ सेंटेंस ओके एक और बना देता हूँ आपके सामने ताकि चीजे और अच्छे से क्लियर हो जाएए केशव सेट कमा इंवेट कमा वन आए कालड हम वन आपकाल हम ही वाज असलीप केशव सेट को as it is रहने देंगे क्योंकि यहाँ पे क्या नहीं है लिसनर नहीं है तो सेट को as it is रहने देंगे केशव said, inverted, को हटाएंगे और यहाँ पर that का use करेंगे when I called him अब देखो मैंने कहा था अगर past में होगा तो उसमें कोई भी change नहीं होगा तो यहाँ बस किवल क्या करोगे I को listener के according यानि कि केशव के according ही लगा दोगे लेकिन उससे पहले when है when को as it is रखोगे when he बाकि as it is सारी चीज़े रहेंगी he called him he was asleep he called him he को भी change नहीं करते हैं यह तो आपको पता ही है क्योंकि third person का प्रोना उन्हें he was asleep ओके तो यह हमारी third condition हुई चले यह हमारा sentence complete हुआ अब मैं मैं आपको यह समझा चुका हूँ आप इतने की अच्छे से practice कर लेना और बाकी last का topic हम करेंगे next class में last में हम क्या करने वाले इंपेरिटिव ओके exclamatory sentences वो सारी चीज़े हम करने वाले हैं ओके एक last class और बची हुई है आपकी narration की otherwise narration भी complete हो जाएगा ओके तो next class में हम लोग narration कर लेंगे till then आप इसको practice कीजिए अच्छे से अच्छे मतलब अच्छी तरह से practice कीजिए जीतना हो जागे उतना practice कीजिए till then take care goodbye और अच्छे से पढ़ाई कीजिए practice कीजिए कोई भी problem हो तो आप कभी भी पूछ सकते हैं okay till then take care goodbye